नमस्कार न्यूज यूग में आप सभी का स्वागत है माहूं आपके साथ पूचा प्रथम राई से बीजेपी विधायक मोहलाल बडोली ने आयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को एतिहासिक फैसला बताया है साथ ही उन्होंने कहा कि कोर्ट का फैसला किसी के भी हक में हो कोर्ट का फैसला फैसला होता है देश की जनता ने आयोध्या फैसले का स्वागत दिल से किया है कोर्ट का फैसला बहुत अच्छा है साथ ही उन्होंने बताया कि मंत्री मंडल के गठन के लिए मुख्य मंत्री ने पांच सदस्यों की कमेटी बनाई है एक सप्ता के अंदर मंत्री मंडल का गठन हो जाएगा और ये एक अच्छी सुरुवात हुई है इसे ये फैसला कोई इंदू और मुस्लमान का फैसला नहीं है ये फैसला बारत में रहने वाड़े सभी बारतियों के लिए है और सभी बारतिये नागरिक जितने भी है दुनिया के किसी भी कोणे में कोई भी भारतिय रहता है उसने इस सुप्रिम कोट के फैसले का सवागत किया है ये एक अच्छी सुरुवात देश के अंदर हुई है इसका हम सब भी सवागत करते हैं और ये भारतिय जन्ता पार्टी के चुनावी अजिंडे में भी था और ये राजनीति के मुद्दा 1527 से बना हुआ था आज इसका बहुत अच्छा समाधान मान्ये सुप्रिम कोट ने किया है इसका हम सभी सवागत करते हैं और देश के अंदर आज सभी धर्मों के लोगों ने इसका सवागत किया है मन्तरी मंदल का गठन क्योंकि दो पार्टियों के गठबंदन का जिस परकार की सरकार बणी है अमारे मुख्यमंतरी जी ने एक फार्स सदस्य कमेटी बनाई है एक कोमन एजंडा उसमें बढ़ेगा और जब वो कोमन एजंडा बन जयेगा और उसके बाद सरकार का भी गठन जिस प्रकार से मुख्यमंतरी जी ने बोला है, वही बात सभी बताएंगे, वही बात मैं आपको बता रहा हूँ